Hello students, welcome to Abhilakshya academy. Abhilakshya academy में आप सभी का स्वागत है और आज हम स्टार्ट करेंगे time and distance का पार्ट टू। आज की क्लास में बेसिक कॉन्सेप्ट्स रहेंगे साथ में और मीडियम लेवल के क्वेश्चंस रहेंगे, जहां पर हमने पिछली क्लास में इसको छोड़ा था वहीं से हम इसको आगे लेकर चल रहे हैं, धीरे धीरे लेवल को बढ़ाते चलेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला सवाल देखते हैं। देखो यहां पर हम क्वेश्चन देख रहे हैं कि a man covers a certain distance with 20 kilometres per hour and returns at the speed of 30 kilometre per hour and if he takes 10 hours in all find the distance. इसने क्वेश्चन में क्या कहा है कि भाई देखो, मान लेते हैं दो पॉइंट है हमारे पास ए और बी। यहां से एक व्यक्ति इधर जाता है जो कि कितनी स्पीड से जाता है, 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाता है और रिटर्न करता है, जब इधर से इधर आता है तो वही डिस्टेंस वो 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से तय करता है। ठीक है, और इसको कुल आने और जाने में जो टाइम लगा, वो जो कुल टाइम लगा वो कहीं ना कहीं कितना टाइम लगा, इसने कहा भाई 10 घंटे लगे। ठीक है, अब देखो डिस्टेंस नहीं पता, लेकिन ये तो पता है कि जाने की भी डिस्टेंस उतनी है और आने की भी डिस्टेंस उतनी है। तो क्या एक डिस्टेंस एज्यूम कर ली जाए? तो हमने कहा कि भाई एक ऐसी डिस्टेंस एज्यूम कर लेते हैं जो 20 की स्पीड से भी जिसको तय किया जा सके, ठीक है, और 30 किलोमीटर की स्पीड से भी उसको तय किया जा सके, मतलब जो 20 से भी डिवाइड हो जाए, ठीक है, और 30 से भी डिवाइड हो जाए। तो क्या ये ऐसा मान सकते हैं कि इसकी जो डिस्टेंस है वो हम 60 किलोमीटर मान लेते हैं? ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि 60 एक ऐसी डिस्टेंस है, 60 एक ऐसी डिस्टेंस है जो 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी तय की जा सकती है और कहीं ना कहीं 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी तय की जा सकती है। ठीक है, तो हमने कहा जब ये 20 की स्पीड से इधर गया होगा, ठीक है, जब ये इधर गया होगा तो 60 किलोमीटर 20 की स्पीड से तय किए होंगे, तो कहीं ना कहीं इसको 3 घंटे लगे होंगे, 3 आवर्स लगे होंगे। बिल्कुल क्लियर रहेगा ये। और जब ये वापस ये इधर से इधर आया होगा 30 की स्पीड से, 30 किलोमीटर की स्पीड से आया होगा, तो कहीं ना कहीं यही 60 डिस्टेंस ट्रेवल की होगी, तो इसको 60 डिवाइडेड बाय 30 कहीं ना कहीं 2 घंटे यहां पर लगे होंगे। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं इसको कुल आने जाने में, कुल आने जाने में कहीं ना कहीं 3 और 2 5 घंटे लगे हैं। हमने कहा जो हमने डिस्टेंस मानी है उसके हिसाब से हमारे कितने लग रहे हैं, कहीं ना कहीं 5 घंटे लग रहे हैं, 3 और 2 5। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि नहीं, कितने घंटे लग रहे हैं, 10 घंटे लग रहे हैं। हमने कहा भाई 2 गुना कर दो। ठीक है, अब यहां पर यह कह सकते हैं ना कि भाई अगर हमारे जो टाइम है वो कहीं ना कहीं 2 गुना लग रहा है, तो कहीं ना कहीं आपकी डिस्टेंस भी तो 2 ही गुना लगेगी। ठीक है, तो हमने कहा कि भाई 120 किलोमीटर की डिस्टेंस होनी चाहिए।
तो आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, 120 किलोमीटर। बिल्कुल ये क्लियर रहेगा, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए किसी भी तरह की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, इसके लिए एक और हमारे पास फॉर्मूला हो सकता है कि अगर आप इसको फॉर्मूला को लगाओ तो ये सब करने की शायद हमें जरूरत ना पड़े और आंसर हमारा तुरंत आ जाएगा 120 किलोमीटर। देखो फॉर्मूला कुछ इस तरह से है, ठीक है, कि भाई जो स्पीड है एस वन पहले वाली और दूसरे वाली स्पीड तो मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, और नीचे दोनों ही स्पीड का प्लस कर दो, दोनों ही स्पीड क्या कर दो, प्लस कर दो और मल्टीप्लाई कर दो टोटल टाइम से, मल्टीप्लाई कर दो किससे, टोटल टाइम से, तो आपकी क्या आ जाएगी, distance आ जाएगी सीधा सीधा, ठीक है। मतलब ये एक फॉर्मूला हमारे सामने तैयार है। अब distance अगर निकालनी तो पहली स्पीड कितनी थी 20, तो दोनों को गुना कर लो, दोनों को गुना कर लो, 20 गुना 30 डिवाइडेड बाय दोनों को प्लस कर लो 50, ठीक है, और मल्टीप्लाई कर दो, टोटल टाइम कितना लगा उसको, 10 घंटे लगे, ठीक है जी। तो 10 से 10 ये कैंसिल, 5 से 6 बार, और आंसर आ जाएगा सीधा 120 किलोमीटर। तो ये ज्यादा आसान भी रहेगा, ठीक है। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए कि एक तरफ से गया और दूसरी तरफ से वो वापस आ गया अलग अलग स्पीड से, टोटल टाइम दिया है, तो ये फॉर्मूला आप बिल्कुल लगा सकते हो, ठीक है, इस केस में, ठीक है। लेकिन कॉन्सेप्ट के हिसाब से भी चलोगे तो कोई बहुत ज्यादा टाइम इसमें लगने नहीं वाला। हमने distance एक मान ली थी, उसके हिसाब से टाइम कवर हो गया, ठीक है। जब टाइम आया तो हमने देखा कितना गुना टाइम है, तो जितना गुना हुआ, मैंने दो गुना हुआ, तो कहीं ना कहीं distance भी जो आपने मानी थी उसका भी दो ही गुना हो जाएगा और आंसर जल्दी से आ जाएगा, ठीक है। चलो आगे की तरफ चलते हैं हम यहाँ पर। A man travels a certain distance by train at 25 kilometer per hour and returns at the speed of, या walk back, अच्छा वॉक है, ठीक है, walk back at the speed of 4 kilometer per hour. The whole journey took 5 hours 48 minutes, ठीक है। क्वेश्चन बहुत आसान है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मिनट्स का भी रोल दे दिया गया है, ठीक है। एक आदमी था जो एक सर्टेन distance को 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तय कर रहा था और रिटर्न आ रहा था, वापस आ रहा था चलते हुए, जो कि 4 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है। तो शायद हम फॉर्मूला यहाँ पर लगा सकते हैं distance वाला, speed one into speed two upon में दोनों ही स्पीड का एडिशन कर दो और मल्टीप्लाई कर दो क्या, टोटल टाइम से, तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि पहली स्पीड थी 25, ठीक है, और दूसरी स्पीड थी 4, दोनों को ऐड कर दिया कहीं ना कहीं 29, ठीक है, मल्टीप्लाई टोटल टाइम। अब टोटल टाइम हमें निकालना पड़ेगा। अब टोटल टाइम कैसे निकलेगा, देखो कहीं ना कहीं 5 घंटे प्लस कहीं ना कहीं 48 मिनट था, तो 48 मिनट को आवर में चेंज कर लेंगे, 60 से भाग कर ले, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा 12 से 12 चौक 12 पंजे, ठीक है। तो यहां पर जब एलसीएम लोगे तो 5 पंजे 25, 25 और 4 29 बटे 5, तो कहीं ना कहीं ये जो टाइम आएगा आवर्स में ही आ जाएगा उनतीस बटे पांच। तो यहां पर हम लिख लेंगे इसको टाइम को, ये वाला टाइम इधर लिख लिया उनतीस बटे पांच, ठीक है। 29 से 29 कैंसिल, 5 से 5 बार कैंसिल, और 5 चौक 20 किलोमीटर की distance आपकी आ जाएगी।
ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो इस तरह से चीजों को करना है, ध्यान रखना है। कभी भी इस तरह का क्वेश्चन है कि एक तरफ से गया और दूसरी तरफ से वहीं से वापस आ गया अलग अलग स्पीड से, और क्या रहेगा कि यहाँ पर जो टाइम लगा, कुल कुल जो टाइम लगा वो आपको दिया हुआ है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर इस फॉर्मूले में डायरेक्टली रख लेना है। अगर नहीं भी रखोगे तो कॉन्सेप्ट तो मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया है कि किस तरह से काम किया। ठीक है, असल में एक फॉर्मूला भी वहीं से निकला हुआ है कि एक एक जगह हमने डिस्टेंस मान ली, तो ये जो है इन दोनों का मल्टीपल एक ऐसी डिस्टेंस आ गई जो दोनों सो दोनों की स्पीड से तय की जा सकती थी। ठीक है, एलसीएम लेके आपका ये काम हो जाएगा। ये कहीं ना कहीं उसी मेथड से, कॉन्सेप्ट से ही निकला हुआ फॉर्मूला है, कोई अलग से नहीं निकला है। ठीक है, चलो। A man covers a certain distance from house to office. If he travels at the rate of 30 km per hour, then he gets late by 10 minutes. But if he travels at 40 km per hour, he reaches his office 5 minutes earlier. Find the distance from his office to home to office. ठीक है, देखो कभी भी इस तरह का क्वेश्चन आता है कि एक व्यक्ति घर से चलता है, ठीक है, और अगर वो अपनी स्पीड से चलता है, मतलब इतनी स्पीड से चलता है, यूजुअल स्पीड से नहीं बता रहा है, एक रैंडम स्पीड से बता रहा है, थर्टी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलता है तो दस मिनट लेट हो जाता है, लेकिन अगर वो अपनी चेंज करता है स्पीड तो फिर वो टाइम से पहले पहुंच जाता है। तो इससे पूछा गया है कि भाई डिस्टेंस बताओ उसकी कितनी थी। तो एक तरीका तो ये है, देखो दोनों ही केसेस में अगर मैं बात करूं, दोनों ही केसेस में डिस्टेंस तो बराबर है, दोनों ही केसेस में डिस्टेंस तो बराबर है, क्योंकि भाई जितनी वो पहले दूरी तय कर रहा था उतनी ही वो अब तय कर रहा है। वो बात अलग है कि वो स्पीड की वजह से कहीं ना कहीं टाइम कम या ज्यादा हो रहा है। ठीक है, अगर यहां पर इसको रखें तो मैं ये कह सकता हूं भाई कि अगर 30 किलोमीटर की स्पीड से जाता है तो डिस्टेंस का फॉर्मूला हमारे पास है क्या, स्पीड इंटू टाइम। ठीक है, डिस्टेंस का फॉर्मूला है स्पीड इंटू टाइम। तो पहले वाले केस में हम पहले वाली स्पीड और टाइम रख लेंगे, दूसरे वाले केस में दूसरी स्पीड और टाइम। तो स्पीड कितनी थी पहले वाले केस में, इसने कहा कि भाई थर्टी की स्पीड थी, और टाइम इसने कहा कि भाई यूजुअल से दस मिनट लेट था। इसका मतलब क्या मैं ये बोल सकता हूँ यूजुअल टाइम टी रहा होगा तो टी प्लस टेन टाइम लग रहा होगा, डिवाइडेड बाय सिक्सटी मिनट्स। ये किलोमीटर पर आवर में है, तो मैंने क्या करा, टाइम यूजुअल टाइम ले लिया मैंने, टी था, ठीक है, उस टी में टेन प्लस किया क्योंकि वो लेट हो रहा है, यूजुअल टाइम से टेन मिनट लेट हो रहा है, डिवाइडेड बाय सिक्सटी। ठीक है, यहां पर अगर बात करें फोर्टी की स्पीड से चल रहा है तो यूजुअल टाइम टी था और टी से कितना टाइम पहले पहुंच गया, वो पांच मिनट पहले पहुंच गया, ठीक है, तो पांच मिनट पहले पहुंच गया तो डिवाइडेड बाय यहाँ पर सिक्सटी। ठीक है, ये एक कॉन्सेप्ट के हिसाब से अगर चलें, कहीं ना कहीं फॉर्मूले के हिसाब से चलें तो ये आपकी इक्वेशन बनेगी। यहां पर अगर मैं सॉल्व करूं इसको तो सिक्सटी से सिक्सटी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगी और अब मल्टीप्लाई कर देते हैं तो three T plus thirty is equal to four T minus twenty.
ठीक है, तो टी थ्री टी इधर जाएगा तो केवल एक टी बचेगा, माइनस हो जाएगा और ये माइनस प्लस हो जाएगा इधर। तो टाइम कहीं ना कहीं हमारा क्या आया 50, टाइम आया है 50, distance पूछी है उसने, तो ये जो टी है, टी की वैल्यू या तो इसमें लगा लो या इसमें लगा लो, कहीं ना कहीं ये distance ही तो थी। ठीक है, तो यहाँ पर अगर मैं रखूंगा तो 30 इंटू कहीं ना कहीं T 50 plus ten sixty divided by sixty, तो कहीं ना कहीं जो distance है वो कितनी आ जाएगी, 30 आ जाएगी। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद है ये चीजें समझ आ रही हैं आपको। ठीक है, फॉर्मूले के हिसाब से तो कुछ इसी प्रकार ये इक्वेशन बनेगी, लेकिन अगर हम बात करें कि इसको जल्दी कैसे किया जाए, क्योंकि इसमें तो पहले हमने टाइम निकाल लिया, अब टाइम निकालने के बाद फिर हमने उसको distance के फॉर्मूले में दोबारा से रखा तो कहीं ना कहीं वो टाइम लग गया। ठीक है, चलो इसके लिए दूसरा एक फॉर्मूला देख लेते हैं। देखो distance निकालने के लिए लेट या जल्दी के केस में आपका फॉर्मूला होगा S one into S two, मतलब पहली और दूसरी स्पीड मल्टीप्लाई कर लिया ना, और दोनों का डिफरेंस निकालना है यहाँ पर नीचे। पिछले वाले केस में क्या कर रहे थे हम, प्लस कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर इनका डिफरेंस निकलेगा और यहाँ पर डिफरेंस ऑफ टाइम आएगा। अब डिफरेंस ऑफ टाइम जो है वो क्या होगा, देखो अगर एक लेट है और एक जल्दी है, ठीक है, दोनों ही लेट है, दोनों ही केसेस में अगर लेट है तो क्या हो जाएगा, जैसे कि मान लेते हैं, एक एग्जांपल मान लेते हैं, देखो यूजुअल टाइम टी था और टी से लेट हो गया ये, और टी से ही दोनों में केसेस में लेट है। ठीक है, तो इनका डिफरेंस निकालना है, तो डिफरेंस निकालोगे तो इस तरह से निकलेगा, डिफरेंस निकालोगे तो ये हो जाएगा, तो टी टी कैंसिल हो जाएगा और ये दोनों क्या हो जाएंगे, ये डिफरेंस आ जाएगा इनका। तो कभी भी ध्यान रखना है, लेट और लेट होंगे तो आपस में इनका अंतर निकालना है, ठीक है, अर्ली दोनों अर्ली होंगे तो भी इन दोनों का डिफरेंस निकालना है, लेकिन अगर एक केस में अर्ली है और दूसरे केस में लेट है तो उन दोनों को ऐड कर लेना टाइम आपको। ठीक है, क्लियर, ये ध्यान रखना है आपको, ये होगा आपका डिफरेंस ऑफ टाइम। तो इसने कहा कि पहले वाले केस में 10 मिनट लेट था और दूसरे वाले में अर्ली था, तो इन दोनों को क्या कर लेंगे हम, प्लस कर लेंगे। ठीक है, एक में अर्ली है और एक में लेट है, तो दोनों को क्या कर लेना, प्लस कर लेना है। ठीक है, ये आपका डिफरेंस ऑफ टाइम होगा। तो अगर इसको फॉर्मूले में रखें हम तो ये कह सकते हैं पहले वाली स्पीड थी आपकी कितनी, 30, दूसरे वाली स्पीड थी 40, और दोनों का अंतर, दोनों का अंतर नेगेटिव नहीं आना चाहिए, इसलिए मैंने डिफरेंस का साइन लगाया, तो 10 आ गया। मल्टीप्लाई डिफरेंस ऑफ टाइम की अगर मैं बात करूं तो एक लेट था एक अर्ली था, दोनों को प्लस करना है, 10 और 5 15 हो गए, और लेकिन ये मिनट में था इसलिए इसको डिवाइड किया 60 से। ठीक है, अब इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा आपका बिल्कुल आराम से, 15 से 4 बार, 4 से ये और ये जीरो कट के आंसर कितना आ गया, 30 किलोमीटर। डायरेक्टली आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। इसमें क्या करना है, बस आपको क्या करना है, दोनों स्पीड मल्टीप्लाई करनी है, दोनों का डिफरेंस लेना है और बस इसका ध्यान रखना है। ये जो केस है ना आपका, ये वाला, कि दोनों ही केसेस में अगर लेट है तो दोनों माइनस करने हैं। दोनों ही केसेस में अर्ली अर्ली दिया कि पहले भी जल्दी पहुंच गए, दूसरे वाले केस में भी जल्दी पहुंच गए, तो दोनों का अंतर लेना है, ठीक है। लेकिन अगर एक केस में जल्दी पहुंच गया और एक केस में लेट पहुंचा है तो उन दोनों को क्या कर देना है, प्लस कर देना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। If a man walks at the speed of 5 kilometer per hour, he misses a train by 7 minutes. However, if he walks at the rate of 6 kilometer per hour, he reaches, he reaches station 5 minutes before. ठीक है, इसमें क्या था, ये मिस हो गए, 7 मिनट मिस हो गए, मतलब लेट हो गया इसका मतलब। और अगर वो 6 किलोमीटर की स्पीड से चलता तो वो 5 मिनट जल्दी पहुंच जाता है बिफोर अराइवल, ठीक है। चलो, इसका मतलब एक, एक केस में फिर से लेट है और केस में फिर से जल्दी है। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला कुछ इस प्रकार होगा, S one into S two, difference of speed multiply by difference of time. चलो यहां पर रखते हैं, पहली स्पीड कितनी थी 5 की, दूसरी स्पीड कितनी थी भाई 6 की, दोनों का अंतर आ गया 1, और टाइम कितना हुआ भाई 7 मिनट और कहीं ना कहीं छह मि-, पांच मिनट, 7 और 5 मिनट, ठीक है। ये मिस हो गई थी ट्रेन और ये जल्दी पहुंच गया था, इसका मतलब कहीं ना कहीं ये प्लस होंगे, एक में जल्दी और एक में लेट पहुंचा है, तो 7 और 5 कहीं ना कहीं ये 12 मिनट, और 12 मिनट है तो कहीं ना कहीं इसको 60 से इसको डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर इसको सॉल्व करें तो ये आ जाएगा 6 से 10 बार, ठीक है, 5 से 2 बार और 2 से 6 बार, तो कहीं ना कहीं जो डिस्टेंस है वो कितनी आ जाएगी, 6 किलोमीटर की आ जाएगी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। इस तरह से चीजों को करना है आपको। चलो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। Kripalani goes to school at 20 kilometer per hour and reaches the school 4 minutes late. Next time he reaches 4 minutes, 2 minutes earlier. फिर से सेम है ये क्वेश्चन। तो अब क्या करेंगे, 20 पहली स्पीड, दूसरी स्पीड है च-, 25, ठीक है, डिवाइडेड बाय दोनों का डिफरेंस 5, और एक में कहीं ना कहीं 4 मिनट लेट है और एक में कहीं ना कहीं 2 मिनट जल्दी है, तो 4 और 2 6 मिनट आ जाएंगे, ठीक है। दोनों को प्लस कर लिया क्योंकि एक में लेट है और एक में जल्दी, तो डिवाइडेड बाय 60, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा, इससे ये डिस्टेंस आ जाएगी, ठीक है। इस बार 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 नहीं फॉर्मूला लिखना है, ये याद हो जाना चाहिए। तो 6 से ये 10 बार, 0 से 0 कैंसिल, 5 से 5 बार, तो आ जाएगा 2 पंजे 10 किलोमीटर की डिस्टेंस है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इस तरह से करना है आपको, बिल्कुल सिंपल रहेंगी चीजें। A man covers a certain distance at 10 kilometer becomes 15 minutes late if he, uh, if he travels 12 kilometer per hour, फिर से लेट। हाँ, इसमें एक अलग है क्वेश्चन। तो distance is equal to speed 1 speed 2 upon में डिफरेंस ऑफ स्पीड और डिफरेंस ऑफ टाइम मल्टीप्लाई करना है।
चलो यहाँ पर पहली स्पीड अगर मैं बात करूं तो 10 है, दूसरी स्पीड कहीं ना कहीं 12 है, दोनों का डिफरेंस 2। और डिफरेंस ऑफ टाइम की अगर बात करें तो यहाँ पर 15 मिनट लेट पहुंच रहा है और दूसरे में केस में भी 5 मिनट लेट पहुंच रहा है। तो इस बार क्या करना है, दोनों का डिफरेंस लेना है, मतलब इस बार आपको 10 लिखना है यहाँ पर, ठीक है। एक में जल्दी और एक में लेट तो प्लस करना होता था, बाकी अगर सेम सेम केस है दोनों में अर्ली अर्ली और दोनों में लेट लेट है तो कहीं ना कहीं माइनस करना है। तो 15 और 5 का डिफरेंस जो है 10 आ जाएगा, लेकिन ये मिनट में इसलिए 60 से डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये तो काम आसान हो गया हमारे लिए। 0 से 0, 6 से 2 बार, 2 से 2 बार, कहीं ना कहीं डिस्टेंस कितनी आ जाएगी, 10 किलोमीटर। खत्म क्वेश्चन, इतनी देर में ही खत्म हो जाएगा ये, ठीक है। चलो नेक्स्ट, थोड़ा सा चेंज है इस क्वेश्चन में कि एक जो व्यक्ति है वो 3 किलोमीटर फास्ट, अच्छा थोड़ा सा अलग है क्वेश्चन ये। देखो इसने कहा कि, कि एक व्यक्ति अपनी स्कूटर से एक सर्टेन डिस्टेंस ट्रेवल करता है, अगर वो ट्रेवल करता है 33 किलोमीटर पर आवर फास्टर, ये नहीं बोला कि 3 किलोमीटर की स्पीड से तय कर रहा है, इसने कहा जितनी भी स्पीड से यूजुअली तय करता होगा उससे 3 किलोमीटर फास्टर तय कर रहा है, तो इसका मतलब 40 मिनट कम टाइम लग रहा है। लेकिन अगर वो अपनी स्पीड 2 किलोमीटर घटा देता है, यूजुअल स्पीड से ही घटाएगा ना, तो वो कहता है कि 40 मिनट लेट पहुंचता है। तो इसने कहा कि डिस्टेंस बताओ, ठीक है। इसका मतलब दोनों ही केसेस में हमें क्या पता है, डिस्टेंस नहीं पता, मतलब यूजुअल स्पीड नहीं पता है, यूजुअल स्पीड नहीं पता है। अब यूजुअल स्पीड नहीं पता है तो फिर कैसे रखें, ठीक है। लेकिन एक बात है, यूजुअल स्पीड अगर मैं एक्स मान लेता हूं तो इसका मतलब देखो डिस्टेंस हमें पता है ना, डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या है हमारे पास, S one into S two divided by difference of speed, ठीक है, और multiply by difference of time, यही आपके पास फॉर्मूला है। तो अगर मैं यहां पर रखता हूं पहले केस की एक्स मान लेते हैं स्पीड की यूजुअल स्पीड एक्स रही होगी और दूसरी स्पीड कहीं ना कहीं 3 बढ़ गई होगी तो एक्स प्लस 3 हो गई होगी और दोनों का डिफरेंस 3 आया होगा, और difference of time usual speed, अगर यूजुअल स्पीड से चलता तो करेक्ट टाइम पर पहुंचता, ठीक है, लेकिन 40 मिनट लेट हो रहा है दूसरे केस में, इसका मतलब 40 ही मिनट का अंतर आ रहा है, डिवाइडेड बाय 60, ठीक है। और दूसरे केस में भी अगर मैं ये रखूं तो दूसरे केस में भी तो डिस्टेंस तो वही रहेगी, तो दूसरे केस में अगर यूजुअल स्पीड एक्स है तो यहां से 2 की स्पीड कम कर रहा है तो एक्स माइनस टू, यहां पर डिफरेंस 2 ही आएगा और यहां पर 40 मिनट का ही अंतर आ रहा है, तो इसका मतलब 40 बाई सिक्सटी, ठीक है, ये एक रहेगा आपका। तो अगर ये दोनों ही डिस्टेंस के बराबर हैं, दोनों ही फॉर्मूले डिस्टेंस को शो कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये कट जाएगा हमारा, एक्स से एक्स कट जाएगा। अब ये क्रॉस मल्टीप्लाई होकर ये 3 इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, 2 इधर, तो टू एक्स प्लस सिक्स आ जाएगा इधर, और ये आ जाएगा थ्री एक्स माइनस सिक्स। तो ये टू एक्स इधर आएगा तो एक्स बचेगा यहाँ पर, और ये माइनस सिक्स इधर आएगा तो 12 आ जाएगा। इसका मतलब यूजुअल स्पीड हमारी आई है 12। अगर मैं 12 इधर रख देता हूं, मतलब इस वाले फॉर्मूले में, तो कहीं ना कहीं डिस्टेंस ही तो शो कर रहा है, तो 12 इंटू Twelve plus three fifteen divided by three multiply by difference of time चालीस बटे साठ। अगर ये रख लेते हैं तो हमारा काम आसान हो जाएगा। तो तीन से चार बार, पंद्रह से चार बार, चार से दस बार, तो कहीं ना कहीं डिस्टेंस कितनी आ जाएगी, चालीस किलोमीटर की डिस्टेंस आएगी, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इसमें दो केसेस दिए हुए थे, लेकिन ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि इसमें यूजुअल स्पीड नहीं दी हुई है। तो अगर यूजुअल स्पीड नहीं दी होती है तो आप इस फॉर्मूले से अप्लाई कर सकते हो कि पहले वाले में यूजुअल स्पीड एक्स थी, तो दूसरे केस में मतलब पहले वाले में एक्स थी यूजुअल स्पीड, तो उसने बढ़ा दी थी तीन, डिफरेंस आ गया तीन का, यहाँ पर चालीस मिनट का डिफरेंस आ गया टाइम का। ठीक है, इस तरह से चीजों को कर सकते हो आप। ठीक है, बहुत बड़ा क्वेश्चन है, अगर इसको नॉर्मल फॉर्मूले से करोगे तो फिर तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाएगा, पूरा पेज भर जाएगा इसको करने में। ठीक है, ऐसा एक और क्वेश्चन देखते हैं। इसने कहा एक सर्टेन डिस्टेंस वो ट्रेवल करता है कार से, लेकिन अगर वो अपनी स्पीड बढ़ा देता है तो यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। यूजुअल स्पीड एक्स थी तो एक्स प्लस टेन कर रहा है वो, divided by difference of speed ten, multiply by कितना टाइम, एक घंटा। तो यहाँ पर मिनट्स में नहीं चेंज करना है या आवर में नहीं चेंज करना है, ये पहले से आवर में है। ठीक है, इज इक्वल टू दूसरे केस में एक्स थी डिस्टेंस ओ स्पीड, और वो क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है और ज्यादा कर रहा है, फर्दर इंक्रीज कर रहा है टेन किलोमीटर। तो इसका मतलब भाई टेन तो पहले कर ही दी थी उसने, और दस कर रहा है, तो कहीं ना कहीं एक्स प्लस ट्वेंटी नहीं होना चाहिए यहाँ पर। ठीक है, दस तो पहले कर दी थी, दस और बढ़ा रहा है, तो कहीं ना कहीं एक्स प्लस ट्वेंटी और डिफरेंस आ जाएगा ट्वेंटी का, और टाइम में कितना अंतर आएगा, ही टेक्स फोर्टी फाइव लेस time. ठीक है, तो इसका मतलब एक घंटा तो पहले कम टाइम ले ही रहा था, अब एक घंटा पैंतालीस मिनट, तो एक घंटा पैंतालीस मिनट अगर वो लेगा तो कहीं ना कहीं इसको फ्रैक्शन में बनाएंगे तो पंद्रह से तीन बार, पंद्रह से चार बार, चार एकम चार, चार और तीन सात, सात बटे चार नहीं आना चाहिए यहाँ पर, तो यहाँ पर आएगा सात बटे चार। ठीक है, ये टाइम आएगा। अब इसको अगर हम सॉल्व कर लेते हैं तो आंसर आ ही जाएगा हमारे पास, एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, अब ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फोर और two eight, eight x plus eighty is equal to seven x plus two seven fourteen, one forty आएगा। ठीक है, ये सेवन एक्स इधर आएगा तो एक्स ही बचेगा, और ये एटी इधर जाएगा तो कहीं ना कहीं ये कहीं ना कहीं प्लस हो जाएगा और ये आ जाएगा टू ट्वेंटी। ठीक है, सिक्सटी और ट्वेंटी, हाँ ये ठीक है बिल्कुल टू ट्वेंटी आएगा। अब ये एक्स क्या है, ये तो यूजुअल स्पीड है, हमें क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालनी है, तो डिस्टेंस के लिए इसको यहाँ पर रख लेते हैं। तो अगर रखेंगे इसको तो एक्स की वैल्यू दो सौ बीस गुणा दो सौ तीस बटे में दस गुणा एक, तो ये ये कैंसिल हो गया हमारे पास। और जब आप इसको गुणा करोगे तो कहीं ना कहीं जीरो और दो तीन छः, कहीं ना कहीं ऐसा कोई आंसर है नहीं है, कुछ गलत हो रहा है।
सॉरी ये ये माइनस होगा और ये 80 प्लस का था, तो ये 7x तो इधर आके माइनस हो गया और ये 80 इधर आकर माइनस हो जाएगा, तो माइनस हो जाएगा तो यहाँ पर कितना बचेगा हमारे पास, केवल 60 बचेगा। इसका मतलब उसकी स्पीड 60 थी, ठीक है, ये गलती होगी इसमें कि ये पे यहाँ पे माई प्लस का था तो इधर आके माइनस होना था, ठीक है, दोनों ही केसेस में वो, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर अब एक्स की वैल्यू 60 रखते हैं, 60 इंटू सेवेंटी अपॉन में 10 मल्टीप्लाई बाई 1, तो ये कैंसिल हो गया, सिक्स सेवन फोर्टी टू और जीरो, चार सौ बीस किलोमीटर की डिस्टेंस आपकी आ जाएगी इसमें, ठीक है। इस तरह से करना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें किसी भी प्रकार की, थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही रहने देते हैं। आज हमने इस तरह के डिस्टेंस निकालने के जो क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कि रिटर्न एक गया और वापस आया, या एक सर्टेन डिस्टेंस से चल रहा है, सर्टेन स्पीड से चल रहा है और उसकी स्पीड बढ़ा दी या घटा दी गई, तो इस तरह के क्वेश्चंस आज हमने कवर करें। तो उम्मीद है आपको ये क्लास समझ आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें, ठीक है, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे वीडियो को जैसे ही अपलोड होती है वैसे ही आपको एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप अच्छे से पढ़ते रहिए। Thank you.